नमस्कार दोस्तों जै मा सुस्क्ति जै जुआर दोस्तों आज हम बात करेंगे BSTC Pister और सेकेंडर रिजल्ट लेकर जी हाँ दोस्तों हमारी एक्जाम थे लस्ट एक्जाम था था फर्रेल का था ठाध indemर दो फर्रेुरिश था लेकिन अभी तक हमारा प्रिणाम नहीं आया हैं जबकि सरकार का आ चुका है, जबकि इनका जो एक्जाम है, सरकार का एक्जाम था, वो 17 अपरेल के सम्टिंग शुरू हुआ था, लेकिन इनका रिजल्ट भी आ चुका है, सब कुछ हो चुका है, आखिर विबाग ने क्या बता है, रिजल्ट के तारीक क्या है, इस वीडियो ह हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले इस पोस्ट पर आपको विसे ध्यान देना चाहिए देखो कि अच्छा लिखा है इन्होंने कि देश पर में मद्दान पूरा होने के तीन दिन बाद रिजल आ जाता है लेकिन परतियोगी प्रिक्षाओं का प्रिणाम आने में सालों लग ज लेकिन परतियोगी प्रिक्षाओं के संपन होने में उनका अंतिम प्रिणाम सामने आने में और न्यूकती मिलने में अकसर महिनों और कभी-कभी तो सालों लग जाते हैं क्या परतियोगी प्रिश्वा को आईजन लोग सबाद चुनाओं से भी बड़ा और बारी भरकम काम ह दरसल नहीं हमारा सिस्टम के लिए वाका समय और भविश्वी कितना मुहत्व रगता हैं तो इनको सरकार को सिर्फ अपनी पड़ियें चाजरों की कुछी नहीं पड़ियें मैं यह नहीं कहता हूं कि मैं किसी सरकार का विरोजी नहीं कर रहा हूं लेकिन आप समझ सकते हूं है ना आप खुद देखो आपका पांच फ्रेवी को लेश्ट एक्जम हुआ था लेकिन अभी तेक रिटल नहीं आया जबकि पिछली बार तो चुनार नहीं थे तो रिटल क्या है कि जल्दी आए चुका था 28 दिन के अंदर अंदर लेकिन इस बार नहीं हाई अब हम विकार पांच जुन और गुरुवार कल छे तो पांच छे जुन यानिक आज या कल रिटल आ सकता है यह इन्होंने बताए हैं ठीक है अब इसमें कितनी सच्च यह हम कुछ नहीं के सकते क्योंकि इनका तो बस एक ना दे दिना कि इस तारीक को आएगा आएगा नहीं आएगा इन प आपको क्या लगता है कमेट में जुरू बताना जो मुझे जानकारी मिले में उसने मैंने आपको साथ शेर किया है ठीक है तो गाइस रिजल हमारा दोको इनके इसाब से तो आज यानि पांच जुन और छे जुन को आना है लेकिन कभी भी आ सकता है अब तो ठीक है तो यह व